Hey hi guys welcome to youtube तो आज की इस वीडियो के अंदर हम सीखने वाले हैं for loop को javascript के अंदर तो बहुत ही जादा easy है तो चलिए start करते हैं सीखना तो इससे जो पिछली वीडियो थी उसके अंदर हमने सीखा था types of loops in javascript और loops के बारे में जाना था कि loops क्या चीज होती है ठीक है तो basically loops एक way है हमारे पास चीजों को repeat करने का in programming language programming languages में हम loops की मदद से चीजों को repeat कर सकते हैं कितनी बार जितनी चाहें उतनी बार कब तक repeat होगी जब तक हमारी condition true रहेगी तब तक हमारे पास चीजे repeat होती रहेगी तो आज की इस video के अंदर हम एक program create करेंगे जो की count करेगा वन से लेके 100 तक प्रिंट करवाएगा counting को ठीक है तो चलिए create करते हैं program यह वाला program for loop की मदद से और for loop को समझते हैं अच्छे से ठीक है तो for loop create करना बहुत जादा easy है for loop create करने के लिए use होता है for keyword का उसके बाद parenthesis लगते हैं और इन parenthesis के अंदर pass किये जाते हैं three arguments one argument, two argument and third argument three arguments इसी parenthesis के अंदर pass किये जाएंगे तो चलिए discuss करते हैं कौन-कौन से arguments जो pass होते हैं इन parenthesis के अंदर तो सबसे पहला argument यानिकि number one argument वो है हमारे पास कि हम declare कर सकते हैं और initialize कर सकते हैं variable को for loop के ही अंदर for loop के ही अंदर आप variable declare कर सकते हो और initialize कर सकते हो यानिकि इसी parenthesis के अंदर किस तरह से बहुत जादा easy है आप simply लिखोगे variable var i और उसको value भी यहींपे दे दोगे i equal to one ठीक है तो इस तरह से आप value को declare कर सकते हो बड़े अराम से ठीक है यानिकि variable यहीं पे बना सकते हो और उसके बाद यह separate किये जाते हैं किसकी मदद से semi column की मदद से semi column की मदद से जो है argument number one and argument number two क्या किये जाएंगे separate किये जाएंगे अब बात करते हैं second argument की जो की बहुत simple सा argument है जो की है expression या फिर आप हो सकते हो condition जो भी condition आपको देनी है अपनी loop के अंदर वो second argument होगा आपके पास for example हमें एक से लेके 100 तक counting को print करवाना है तो यहां पे हमारे पास क्या logic है हमारे पास एक logic है यहां पे less than equal to 100 तो यह condition कब तक true रहेगी जब तक i की value 100 के बराबर रहेगी या फिर 100 से नीचे रहेगी तब तक यह true रहेगी जब i की value 100 से बढ़ी हो जाएगी 101 हो जाएगी तब condition false हो जाएगी और loop बंध हो जाएगी terminate हो जाएगी और उसके बाद i की value हर बार जब repeat होगी तब भढ़ती रहेगी यानिकि एक बार 1 होगी फिर 2 हो जाएगी फिर 3 हो जाएगी फिर 4 फिर 5 फिर 6 इस तरह से भढ़ती रहेगी ठीक है तो यहां पे क्या आएगा second argument होता है हमारे पास condition तो यहां पे condition create कर दिते हैं i less than or equal to 100 कर दी हमने condition और फिर से क्या लगेगा semi-column because हमें second और third argument को separate कराना है इसलिए हमने फिर से semi-column लगा दिया ठीक है अब last argument है हमारे पास वह होता है incrementation बोल सकते है याप decrementation बोल सकते है आपको अगर incrementation कराना है value के अंदर values को बढ़ाना है अगर हमें i की value को भढ़ाना है इस i की value को अगर आप भढ़ाना चाते हो इसको तो हम यहाँ पे कर देंगे i plus plus लेकिन अगर आपको value को घटाना है decrease करना है तो उस case में आप क्या करोगे उस case में कर दोगे i minus minus simple ठीक है तो first argument होता है जहाँ पे हम हम declare करते है इनिशिलाइज करते है Second argument है जहाँ पे हम condition या expression लिखते हैं Third argument है जहाँ पे हम increment करते है value को या फिर decrement करते हैं हम हमारे case में हम 1-100 तक print करवाएंगे तो इसलिए increment करवा रहे है हम यहाँ पे तो अब इस program को write करते हैं write करते हैं इस program को और उसके बाद the curly braces लगते हैं और curly braces के अंदर क्या आती है आपकी statement आपकी statement या जो भी चीज आप print करवाना जाते हो जितनी बार ठीक है condition के according वो चीज आती है उसके बाद curly braces के अंदर चलो इस चीज को करते हैं यहां पर तो for उसके बाद हमें पता है कि variable यहीं पर declare कर सकते हैं first argument है variable आप यहीं पर declare कर सकते हो तो variable i equal to one और semicolumn से separate किया second argument है condition तो i less than equal to hundred ठीक है second argument हो गया third argument है वहापे आप decrement कर रहा सकते है या increment तो i की एई कि बैल्योगा फिर चीज कर वाना है तो यह हो गया football प्रेंट कर वाना हैกह्ट रवाने सौ ओपर पर से और बेंगे उल्हाए को प्रेंट कर आए को प्रींट कर रहा हूंких अर्य करतेंके और पास नीचेर करके हमारे पास तुपर रिजल्ट है तो इस तरह से जो है फॉर लूप काम करती है बहुत जाते इजी है बिसिकली इसकी वोकिंग में आपको थोड़ी बहुत बजा दू एक्स्प्लेइन कर लूँ तो आपको पता है कि स्टार्टिंग में आई की वैली वन थी ठीक है जब यह लूप चली पहली बार ठीक है तो इ यह बन गया 2 तो सेकिंड टाइम हमें क्या मिल गया 2 मिल गया अब आए के अंदर नई वैल्यू 1 नहीं है आए के अंदर एक नई वैल्यू आगिया जिसका नाम है 2 तो अब 2 होगा हमारे पास और फिर से क्या होगा 1 एड होगा वाहां पर बिकोज हमने 1 का इंक्रिमेंट दि तो 3 तो 3 आगया अब आए की नहीं वैल्यू 3 है तो 3 प्लस 1 4 और यह कब तक होती रही जब तक हमारी कंडिशन फॉल्स नहीं होगी तब तक यह चलती रही यानिकि यह 100 तक जब तक यह 101 नहीं हो जाती और यह चैक नहीं कर लेता 101 इस लेस्टन और इकल टू 100 तब तक यह करती रहेगी इसलिए यह 100 बार प्रिंट हो गया तो सिंपल थी फॉर लूप बहुत जादा तो थैंकिस सुमार्ट वट्टिंग देस वीडियो प्लीज लाइक शुरें सब्सक्राइब कोई कोशन हो तो कमेंट सेक्षिर में पूसकते हो बाई बाई टेक्यर और नेक्स्ट झाल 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 झाल